Hello friends, welcome back in Agri Mantra channel, changing the way of thinking. Today we are discussing about agriculture current affairs which are most useful for upcoming agricultural competitive exams. Friends, आज के सेशन में हम बात करेंगे मई मंथ के सेकंड वीक के इंपॉर्टेंट Agriculture Current Affairs जो कि आपके NABARD, I B P S, AFO और अदर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे 7 मार्च से लेकर 14 मार्च तक के इंपॉर्टेंट Agriculture Current Affairs, जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चंस आने की काफ़ी संभावना है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे तो करंट अफेयर है agriculture minister of India meets with agriculture and rural development minister of Israel at Jerusalem. तो यहाँ पर इजराइल की एक जगह है यरूशलेम, इसकी अगर हम बात करेंगे तो एक कैपिटल कहलाती है इजराइल की, ठीक है। तो यरूशलेम में हमारे यूनियन एग्रीकल्चर मिनिस्टर की मुलाकात हुई है वहाँ के रूरल डेवलपमेंट मिनिस्टर यरूशलेम में, इजराइल में। आगे जानते हैं डिटेल में क्या हुआ है। A round table meeting between Union Minister of Agriculture and Farmers Welfare Shri Narendra Singh Tomar and Agriculture and Rural Development Minister of Israel Mister Oded Forer. तो यहाँ पर वहाँ के जो agriculture and rural development minister हैं मिस्टर ओडेड फोरर और हमारे union minister mister Narendra Singh Tomar के बीच में एक मीटिंग हुई है, जो मीटिंग हुई है 11 मई 2022 को और ये हुई है पार्लियामेंट हाउस में यरूशलेम के में during the visit of Indian delegation to Israel. तो यहाँ पर आपको पता होगा हमारे जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर हैं नरेंद्र सिंह तोमर 8 तारीख से लेकर 11 मई तक ये 3 दिन का या बोल सकते हो टोटल 4 दिन का ये विजिट था, जहाँ पर 8, 9, 10 और 11 मई तक ये विजिट रहा, जिसमें 11 मई को ये मीटिंग हुई है वहाँ के एग्रीकल्चर मिनिस्टर और हमारे भारत के एग्रीकल्चर मिनिस्टर के बीच में। अब ये भी जानेंगे कि इन मीटिंग्स में क्या बात हुई है, क्या-क्या एजेंडा रहे हैं और किन पॉइंट पे फोकस करने की बात कही गई है। तो यहाँ बात करेंगे the minister discussed various issue related to modern agro techniques. तो सबसे पहले बात हुई है यहाँ पे मॉडर्न एग्रो टेक्निक्स के बारे में, उसके बाद capacity building, transfer of knowledge, know how and support in the field of agriculture, और उसके बाद वाटर मैनेजमेंट पे भी बात हुई है, एनवायरनमेंट पे बात हुई है, रूरल डेवलपमेंट पे बात हुई है एग्रीकल्चर मिनिस्टर के साथ में। और यहाँ पर एग्रीकल्चर में क्या-क्या स्कोप है, उसका क्या पोटेंशियल है, इसके ऊपर भी यहाँ पर डिस्कस किया गया है दोनों कंट्रीज़ के बीच में।
तो हम ये बोल सकते हैं कि यहाँ पर ये जो मीटिंग है वो काफ़ी महत्वपूर्ण रही मिस्टर ऑडिट फॉरर और हमारे एग्रीकल्चर मिनिस्टर नरेंद्र सिंह तोमर के बीच में। आपको यहाँ पर ये याद रखना है कि इस साल मई में 8 से लेकर 11 मई तक का ये दौरा रहा है हमारे कृषि मंत्री का इजराइल में। और यहाँ पर एक और सोचने वाली बात है जो इम्पोर्टेंट है कि यरूशलेम कैपिटल है इजराइल की। और आपको बता दें कि इसमें और कुछ टॉपिक थे जो डिस्कस किए गए हैं, जैसे अगर हम बात करेंगे नर्सरी प्रैक्टिसेस के बारे में बात की गई है, planting material for fruit and trees के बारे में, वाइन यार्ड्स के बारे में, पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजीज़ के बारे में बात की गई है, ग्रीन हाउस फार्मिंग के बारे में बात की गई है और माइक्रो और स्मार्ट इरिगेशन सिस्टम के बारे में उसको कैसे इम्प्रूव किया जाए और डेयरी एंड पोल्ट्री फार्मिंग के बारे में भी ये जो बातें हैं, ये जो मीटिंग है वो चली। तो कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा आगे ले जाने की बात एग्रीकल्चर की हो रही है दोनों देशों के द्वारा। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ये मीटिंग कब हुई, ये क्वेश्चन आ सकता है, किन किन देशों के बीच में हुई ये भी आ सकता है, या किन किन मिनिस्टर्स के बीच हुई ये भी क्वेश्चन आ सकता है। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। आगे बात करेंगे सेकंड करंट अफेयर पंजाब से आ रही है, incentives for direct seeding of rice. तो यहाँ पर धान की, चावल की सीधी बुवाई के लिए पंजाब सरकार इंसेंटिव देने जा रही है, जो कि पहला ऐसा स्टेट है जिसने डीएसआर टेक्निक के लिए किसानों को इंसेंटिव देने की बात कही है। जान लेते हैं इसके बारे में सारी नोन। यहाँ पर बात करेंगे the Punjab government recently announce incentive for farmers opting for direct seeding of rice. तो राइस की ट्रांसप्लांटिंग ना किए, ठीक है, उसको नहीं करना है, उसके अलावा सीधे सीड की बिजाई करनी है, ये यहाँ पर बात की जा रही है। तो ट्रांसप्लांटेशन में और सीडलिंग को ग्रो करने में जो वाटर की खपत होती है, जो वाटर खर्च होता है, उसको सेव करने के लिए ही ये जो इंसेंटिव है ये कहीं ना कहीं किसानों के लिए पंजाब सरकार देने वाली है। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो इसमें जो इंसेंटिव है वो मिलेगा 1500 rupees per acre incentive is provided by the Punjab government. तो पंजाब गवर्नमेंट अपने किसानों को डेढ़ हज़ार रुपया प्रति एकड़ के हिसाब से इंसेंटिव देगी ताकि वो अपने खेत में डायरेक्ट सीडिंग करें राइस की, ना कि ट्रांसप्लांटिंग करें सीडलिंग्स की। तो इसमें जो नर्सरी ग्रो करने में टाइम लगता है, जो खर्चे आते हैं, जो दवाई लगती हैं और सबसे बात जो पानी लगता है उसको कहीं ना कहीं बोल सकते हो कम करने की बात की गई है, उसको बचाने की बात की गई है ताकि पानी को ज़्यादा से ज़्यादा सेव किया जा सके। आगे बात करेंगे तो in the traditional method where a paddy is transplanted. अगर हम ट्रेडिशनल मेथड पे चलेंगे तो पैडी को ट्रांसप्लांट किया जाता है, उसकी एक नर्सरी होती है, उस नर्सरी में सीड को सोन किया जाता है, फिर उसको रेज किया जाता है, उसमें 25 से 30 या 35 दिन भी लग जाते हैं और ये जो सीडलिंग है इनको उखाड़ा जाता है और फील्ड में लगा दिया जाता है, इसको ट्रांसप्लांटेशन भी कहते हैं। तो इस टेक्निक में टोटल 35 डेज तक का टाइम लग जाता है, जिसमें टाइम, मनी, और वाटर सारी चीज़ें इन्वेस्ट हमको करनी पड़ती हैं। उन चीज़ों को कम करने के लिए ही, ख़त्म करने के लिए ही ये जो स्कीम है डीएसआर, ये पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा लाई गई है अपने किसानों के लिए, जिसमें 1500 रुपया प्रति एकड़ किसानों को दिया जा रहा है। पंजाब गवर्नमेंट का टारगेट है कि इस बार 10 लाख हेक्टेयर ज़मीन को अंडर डीएसआर टेक्निक्स में लेके आना है। मतलब है कि यहाँ पे डायरेक्ट सीडिंग ऑफ राइस के अंडर में इस योजना के तहत 10 लाख हेक्टेयर ज़मीन को लेकर आना है, ये उद्देश्य है। और डीएसआर जो टेक्निक है इससे हम 15 से 20% तक वाटर की बचत कर सकते हैं, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और कहीं-कहीं तो ऐसा भी सुना गया है, ऐसे भी केसेस आए हैं जहाँ पर वाटर सेविंग 22 से 23% तक हुई है अगर हम ट्रेडिशनल मेथड से कंपेयर करेंगे। तो उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। और अभी प्रेजेंट में बात करेंगे तो लास्ट ईयर तक 5.62 लाख हेक्टेयर एरिया है स्टेट में जो अंडर डीएसआर है, जहाँ पर डीएसआर टेक्निक यूज़ की जाती है। और ये जो 5.62 लाख हेक्टेयर है वो 18% है total area of state where paddy is grow, मतलब पैडी जहाँ ग्रो होता है उसका 18% अब भी डीएसआर टेक्निक से ही ग्रो होता है। और according to the studies by Punjab agriculture university PAU की एक स्टडी में ये क्लियर खुलासा हुआ है कि एक केजी राइस को, ठीक है, वन केजी राइस को ग्रो करने के लिए 3600 से लेकर 4125 लीटर वाटर जो है वो लग जाता है। इतना पानी एक किलो राइस को ग्रो करने के लिए खर्च होता है। और प्लस जो नर्सरी से हम जो ग्रो करते हैं उसमें और अलग से पानी हमको इन्वेस्ट करना पड़ता है। तो इस पानी को सेव करने के लिए ही ये जो योजना है, ये जो टेक्निक है, वो पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा लाई गई है। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आ रही है, हेल्पफुल लग रही है, तो वीडियो को अभी लाइक करो और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। आज की वीडियो का टारगेट है केवल और केवल 300 लाइक्स का, तो वीडियो को जल्दी से लाइक करें और अपने सभी फ्रेंड के साथ शेयर करें ताकि एग्रीकल्चर में जो भी बिग अपडेट हो रही है वो आपको पता चलती रहे। आगे बात करेंगे in Delhi India's first khadi centre of excellence will open. तो दिल्ली में भारत का पहला khadi centre of excellence open होने वाला है, जो कि बहुत बिग न्यूज़ है। जानेंगे डिटेल में इसके बारे में। तो the ministry of MSME ने यहाँ पर क्रिएट किया है centre for experimentation, innovation and design of the Khadi village and industry commission. तो KVIC इसी को यहाँ पर और इनोवेट करने के लिए, उसमें एक्सपेरिमेंटेशन करने के लिए ही ये जो सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है वो ओपन किया जाएगा, जो कि दिल्ली में ओपन होगा, जिसका गोल रहेगा empowering Khadi institute across the country. तो जितने भी खादी इंस्टीट्यूशंस हैं उनको एम्पावर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो करना है, एक्सप्लोर करना है कंट्री में, ये उद्देश्य रहेगा। उसके साथ साथ the centre mission is to create clothing, home good, fashion accessory that appeal to individual of all ages. और इसका जो गोल है, the goal of Khadi centre of excellence C O E K is to make Khadi a world wide classic and value driven brand. और यहाँ पर बात करेंगे तो इसको डेवलप किसने किया है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है। तो it is developed by National Institute of Fashion Technology, जो कि यहाँ पर, अ, बेंगलोर, गांधी, अ, गांधीनगर, कोलकाता, शिलोंग में आपको ये मिल जाएंगे। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं के वी आई सी को और एम्पावर करने की बात कही गई है, तो ये भी आपको याद रखना है। अगर हम बात करेंगे the centre of excellence will focus on creating clothing, home furnishing और एसेसरीज, जो कि सभी प्रकार के पीपल के लिए, सभी एज के पीपल के लिए बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर एक क्वेश्चन आ सकता है कि who is the present minister of state for MSME, तो मिस्टर भानु प्रताप सिंह वर्मा, ठीक है, mister Bhanu Pratap Singh Verma is the present minister of state for MSME. उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। आगे बात करेंगे Shri Parshottam Rupala releases breed wise report of livestock and poultry based on twentieth livestock census. तो ट्वेंटियथ लाइव स्टॉक सेंसस पे पुरुषोत्तम रूपाला जी ने ब्रीड वाइज रिपोर्ट जो कि लाइव स्टॉक और पोल्ट्री पर है वो यहाँ पर जारी की है। तो रिपोर्ट में थोड़ा सा जान लेते हैं क्या क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। The major highlight of breed wise report of livestock and poultry are summarised below. The report has covered 184 recognized indigenous, exotic and crossbreed breeds. तो यहाँ पर टोटल एक सौ चौरासी ब्रीड्स को रिकॉग्नाइज किया गया है जो कि इंडिजिनस हैं या एक्सोटिक हैं या फिर क्रॉस ब्रीड हैं, जो कि 19 सेलेक्टेड स्पीसीज से बिलोंग करते हैं, जिसका रजिस्ट्रेशन अंडर हुआ है NBAGR, मतलब national bureau of animal genetic resource के द्वारा, जिसमें से there are 41 recognise indigenous where 4 exotic crossbreed breed of cattle covered in this report. तो इस रिपोर्ट में 41 इंडिजिनस हैं और 4 एक्सोटिक और क्रॉस ब्रीड हैं। एज पर रिपोर्ट बात करेंगे तो एक्सोटिक और जो क्रॉस ब्रीड एनिमल है वो टोटल कंट्रीब्यूट करते हैं 26.5% ऑफ टोटल कैटल पॉपुलेशन। हमारे भारत में जितनी भी टोटल कैटल्स की पॉपुलेशन है उसका 26.5% एक्सोटिक और क्रॉस ब्रीड एनिमल हैं जो कंट्रीब्यूट करते हैं। ये भी क्वेश्चन आ सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जहाँ और अगर हम बात करेंगे तो 73.5% ऐसी कैटल है हमारे पास जो इंडिजिनस है या फिर नॉन डेस्क्रिप्ट कैटल है। यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है कि हमारे भारत में टोटल पॉपुलेशन का एक्सोटिक और क्रॉस ब्रीड एनिमल कितना कंट्रीब्यूशन है, या फिर ये आ सकता है इंडिजिनस और नॉन डेस्क्रिप्ट कैटल का कितना परसेंट है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बन जाएगा।
क्रॉस ब्रीड जर्सी की बात करेंगे तो हाईएस्ट शेयर है उसका 49.3% as compare to 39.3% of cross breed Holstein Friesian, ठीक है, जिसको एच एफ बोलते हैं हम, उससे अगर कंपेयर करेंगे तो ज़्यादा जो, अ, शेयर है वो है क्रॉस ब्रीड जर्सी का। Gir, Lakhmi and Sahiwal breed है major contribution in total indigenous cattle. तो इंडिजिनस कैटल में कंपेयर करेंगे तो सबसे ज़्यादा जो कंट्रीब्यूशन है वो है गिर, लखीमी और साहिवाल का, ये भी आपको याद रखना है। और बफेलो में बात करेंगे तो Murrah breed majorly contribute 42.8%, यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है। तो बफेलो में सबसे ज़्यादा जो जिस ब्रीड का कंट्रीब्यूशन है वो है मुर्रा, जिसका 42.8% है, which is commonly found in UP और राजस्थान में ये जो नस्ल है भैंस की वो ज़्यादा मिलती है। आगे बात करेंगे शीप में तो 3 एग्जॉटिक और 26 इंडिजिनस ब्रीड हैं जो फाउंड होते हैं हमारे भारत में, जिसमें प्योर एग्जॉटिक ब्रीड है, ठीक है, कॉरिडेबल होता है जिसको कॉरिडेल बोलते हैं नॉर्मली हम लोग, और इसका कंट्रीब्यूशन है 17.3% इन दी इंडिजिनस ब्रीड। और नेल्लोर ब्रीड जो है वो कंट्रीब्यूट करती है highest in the category with 20% share, ठीक है। गॉट में बात करेंगे तो 28 इंडिजिनस ब्रीड हैं जो भारत में फाउंड होते हैं, जिसमें जो ब्लैक बंगाल ब्रीड है वो कंट्रीब्यूट करती है सबसे ज़्यादा 18.6% जो है वो ब्लैक बंगाल जो है वो पाई जाती है हमारे भारत में। और पिग की बात करेंगे तो इन एग्जॉटिक और क्रॉसब्रीड पिग की बात करें और crossbreed pig contribute 86.6 whereas Yorkshire contribute majority with 8.4%। और इंडिजिनस पिग में बात करेंगे तो दूम ब्रीड जो है वो मेजर कंट्रीब्यूशन है 3.9% के साथ में। हॉर्स की बात करेंगे और पोनीज की बात करेंगे तो जो मारवाड़ी ये ब्रीड है उसका सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है 9.8%। फ्रेंड ये काफ़ी इंपॉर्टेंट PDF है जो कि आपको हमारे telegram channel से मिल जाएगा। हमारा telegram channel Agri Mantra नाम से है जिसमें 10,000 से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ जुड़ सकते हैं और इस PDF को फ्री ऑफ कॉस्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं। आगे बात करेंगे डोंकीज़ में तो यहाँ पर स्पीटी ब्रीड का कंट्रीब्यूशन सबसे ज़्यादा है 8.3%। कैमल में बात करेंगे तो जो बीकानेरी ब्रीड है उसका सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है 29.6% कंपेयर टू अगर हम टोटल कंपेयर करेंगे पूरे पॉपुलेशन से कैटल्स की। और यहाँ पर बात करेंगे तो in poultry desi fowl Aseel breed majorly contribute in the both backyard poultry and commercial poultry farm. उम्मीद करते हैं इस रिपोर्ट के बारे में सारी जानकारी आपको मिल गई होगी। यहाँ पर एक वर्ड आया है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसकी बात थोड़ा सा कर लेते हैं, जो कि है कॉरिडेल। ये भेड़ की न्यूजीलैंड की एक नस्ल है, दोहरे उद्देश्य वाली नस्ल है, जिसमें हम इसका उपयोग ऊन के लिए और मांस दोनों के लिए करते हैं। आगे बात करेंगे तो ministry of agriculture sign MOU with UNDP. तो यहाँ पर Ministry of Agriculture sign MOU with UNDP for strategic partnership on agriculture, crop insurance and credit. ये तीन चीज़ों पे पार्टनरशिप के लिए यूएनडीपी के साथ एक एमओयू साइन किया है एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री ने, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। यूएनडीपी की बात कर लेते हैं तो यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम इसको बोला जाता है। डिटेल में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो according to the MOU where UNDP will provide technical support towards centre aspirational Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana, एक तो ये हो गई। उसके बाद किसान क्रेडिट कार्ड, दूसरी ये योजना है जो कि मॉडिफाइड इंटरेस्ट सबवेंशन स्कीम है। MOU was signed in the presence of Union Minister of Agriculture Narendra Singh Tomar by CEO PMFBY Ritesh Chauhan and UNDP President Representative Shoko Noda. तो दो लोगों ने साइन किए, एक यूएनडीपी के जो प्रेसिडेंट हैं जिनका नाम है शोको नोडा, ठीक है, और एक आपके हैं यहाँ पर CEO of PMFBY Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana mister Ritesh Chauhan. इन दोनों ने साइन किए। और यहाँ पर जो प्रेजेंस रही थी वो रही थी union agriculture minister Narendra Singh Tomar की। और under the MOU UNDP will leverage its expertise in system and global know-how for supporting the Ministry of Agriculture for the implementation of combined agriculture credit and crop insurance. तो इन सभी स्कीम्स के लिए यहाँ पर जोर दिया गया है और ये एमओयू साइन किया गया है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और the signing event was also attended by Union Minister of Agriculture for State Shri Kailash Chaudhary ji and Secretary of Agriculture Shri Manoj Ahuja ji. तो यहाँ पर ये दोनों लोग मौजूद थे। और जो Union Minister of Agriculture for State हैं श्री कैलाश चौधरी, इनका नाम है, ये भी आपको याद रखना है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि what, who is the present Union Minister of Agriculture for State, तो वो हैं श्री कैलाश चौधरी जी। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। आगे बात करेंगे तो 15 ईयर लो वीट प्रोक्योरमेंट, 15 साल से अगर कंपेयर करोगे तो उसके बाद अब जो है वो सबसे कम वीट प्रोक्योरमेंट हुआ है। इसके कारण भी जानेंगे, कई सारे यहाँ पर कारण भी इनके रहे हैं कि क्यों कम रहा है, और ये सारी चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है आपको। In the current marketing season wheat procurement by government agencies is set to dip to a 15 year low. 15 साल से अगर कंपेयर करें तो 15 साल पहले कम हुआ था, उसके बाद इस बार प्रोक्योरमेंट जो है कम हुआ है। गेहूं के संबंध में बात की गई है। It is expected that 18.5 million ton of wheat will be procured this time by government agencies. This will be the lowest since 11.11 metric ton bought in 2007-8. तो 2007-8 में 11.1 मैट्रिक टन खरीदा गया था, प्रोक्योर किया गया था गवर्नमेंट के द्वारा। उसके बाद जो दूसरा सबसे कम वैल्यू है वो इस बार की है 2021-22 की, जो कि है 18.5 मिलियन टन। तो ये भी आपको याद रखना है कि इस सीजन में अगर हम बात करेंगे तो जो विटनेस अनप्रेसिडेंटेड लेवल है, इस बार जो ओपनिंग स्टॉक रहा है वो 27.3 मीट्रिक टन रहा है, मिलियन टन रहा है सॉरी, और प्रोक्योरमेंट रहा है 43.3 मिलियन टन। और यहाँ पे जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है वो यहाँ पर टन में है 20,150, अगर इसको क्विंटल में निकालोगे तो 2015 आएगा। और the government procuring wheat at MSP, और एमएसपी पे गवर्नमेंट खरीदती है। अब यहाँ पे बात करेंगे तो इस बार 18.5 मिलियन टन संभावित खरीद 2007 में खरीदे गए 11.1 मिलियन टन के बाद सबसे कम होगी। ठीक है, सबसे कम 2007-8 में, उसके बाद सबसे कम इस बार है, ये भी आपको याद रखना है। और अब बात आती है आपके एक माइंड में क्वेश्चन की, वो क्वेश्चन है कि इस बार खरीद के 15 साल के निचले स्तर पर जाने के क्या कारण है। तो दो मुख्य कारण है। पहला कारण है कि निर्यात की मांग इस बार बढ़ी है। आपको पता है यूक्रेन और रशिया में जो युद्ध हो रहा है इससे कई देशों का जो आ, सिस्टम है वो बिगड़ा है और काफ़ी देश खासकर रशिया और यूक्रेनी अदर कंट्रीज से भी क्या कर रहे हैं, चीज़ों को मंगा रहे हैं, वो इंपोर्ट कर रहे हैं। और भारत से कई ज़्यादा डिमांड आ रही है कि वो अपना गेहूँ निर्यात करे और वो देश आप वो अपने इंपोर्ट करें उस सामान को। तो कहीं ना कहीं जो निर्यात की मांग बढ़ी है गेहूँ की, उससे कहीं ना कहीं ये दिक्कत आई है। ठीक है, और दूसरा कारण है कम उत्पादन, और इस बार जो उत्पादन है गेहूं का वो भी कम हुआ है। तो इन दो कारण की वजह से ही ये जो आ, बोल सकते हो वीट प्रोक्योरमेंट है वो पंद्रह साल का सबसे लो रहा है, ये भी आपको याद रखना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये न्यूज़ है। आगे बात करेंगे तो 75 Indian villages to be shaped with Israeli corporation cooperation agriculture minister Narendra Singh Tomar ने बात कही है। तो अब भारत के 75 ऐसे गांव जो सेलेक्ट किए गए हैं उनको शेप किया जाएगा इजरायली कॉपरेशन के द्वारा। इजराइल का पूरा कॉपरेशन मिलेगा। टोटल यहाँ पर 150 गांव की लिस्ट है, लेकिन पहले फेज में 75 गांव 75 विलेजेस को यहाँ पर शेप किया जाएगा according to the Israeli cooperation. Detail में जान लेते हैं। Taking to the next level the Indo-Israel cooperation in the field of agriculture, 75 Indian villages will be shaped with Israeli cooperation to mark the country 75 independence anniversary. तो आपको पता है भारत को आज़ाद हुए 75 ईयर हो चुके हैं और भारत जो है वो आज़ादी का अमृत महोत्सव सेलिब्रेट कर रहा है। उसी के उपलक्ष्य में यहाँ पर 75 विलेजेस को नामित किया गया है जिनको इजरायली कॉपरेशन दिया जाएगा। और ये बात कही है हमारे official union agriculture minister Narendra Singh Tomar ने। Tomar, who was in Israel on 4 days official visit from 8 May to 11, meet his Israeli counterpart Oded Forer, जो कि वहाँ के एग्रीकल्चर और रूरल मिनिस्टर हैं, एट दी, यहाँ पर बात करेंगे तो कुनेसट, ठीक है, कुनेसट जो है वो इजराइल की पार्लियामेंट है। वेडनेसडे को यहाँ पर उनकी जो मीटिंग हुई थी और ये सारी बातें वहीं पर हुई थी।
इसको कनेशेट भी बोलते हैं कई लोग, ठीक है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना आपको। They discuss various issues related to modern agro technique. यहाँ पर अब बात आती है किस किस के बारे में बात हुई, तो मॉडर्न एग्रो टेक्निक के बारे में बात हुई, capacity building, transfer of knowledge और, अ, field of agriculture, management of water, environment and rural development के बारे में इस मीटिंग में बात हुई। तो ये टोटल 150 गाँवों का होना है, लेकिन अभी पहले फेज में 75 विलेजेस को ही शेप किया जाएगा अकॉर्डिंग टू इजरायली कॉपरेशन। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। आगे बात करेंगे first organic waste powered EV charging station. तो भारत का पहला organic waste powered electric vehicle charging station setup किया गया है मुंबई में, जो कि है केशवराव खाद्य मार्ग मुंबई में। आदित्य ठाकरे जो कि महाराष्ट्र के मिनिस्टर हैं एनवायरनमेंट एंड टूरिज्म, उन्होंने यहाँ पर इनॉग्रेशन किया है इसका, इस चार्जिंग स्टेशन का नाइन्थ ऑफ मई 2022। तो 9 मई को इसका अनावरण किया गया है, ये भी आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये यहाँ से रहने वाला है। This organic waste powered charging station has been jointly developed by AeroCare Clean Energy and Ward D of Brihan Mumbai Municipal Corporation, जिसको BMC के नाम से जानते हैं। तो BMC की वार्ड डी और एरोकेयर क्लीन एनर्जी के बीच ये समझौता हुआ है, ये पार्टनरशिप हुई है, जो कि organic waste power charging station यहाँ पर स्थापित किया गया है। इसकी जो डेली की कैपेसिटी है, तो daily this plant process around two thousand kgs of garbage. तो 2000 केजी गार्बेज को ये प्रोसेस कर सकता है, ये बात की गई है। और जो गार्बेज है वो कैसा होना चाहिए, ऑर्गेनिक होना चाहिए, वो डिकम्पोजेबल होना चाहिए, ये बात यहाँ पे की जा रही है। In the year 2021 this plant was installed, 2021 में किया गया था, to generate electricity. This facility has till now already utilize around 1.5 lakh kilogram of food waste. तो 1.5 लाख किलोग्राम फूड वेस्ट को अब तक यूटिलाइज कर लिया गया है और इसकी जो कैपेसिटी है वो 2000 के जी गार्बेज की है। और आपको बता दें कि अभी ये प्रैक्टिकल के तौर पे, एक एक्सपेरिमेंट के तौर पे काम कर रहा था, अब इसको एक इस, बोल सकते हो एक स्टेट या फिर एक सिटी में स्थापित किया गया है, जो कि है मुंबई में, जो कि भारत का पहला organic waste powered electric vehicle charging station बन गया है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये न्यूज़ है, ये आपको पता रहनी चाहिए। क्वेश्चन आ सकता है कि किस स्टेट में या किस सिटी में भारत का पहला organic waste powered electric vehicle charging station स्थापित किया गया, तो आपका आंसर होगा मुंबई। ठीक है, आगे बात करेंगे तो NABARD sanction rupees nine thousand seven hundred crore for project in Assam. तो National Bank for Agriculture and Rural Development NABARD ने इस फाइनेंशियल ईयर 2021-22 में सैंक्शन किए हैं 9700 करोड़ अलग अलग प्रोजेक्ट के लिए, एक्टिविटीज़ के लिए, और ये किए गए हैं आसाम स्टेट के लिए। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो this include 7600 crore for infrastructure project of state government and remaining 2065 crore to various financial institutions.
वहाँ पर जो बैजू कुरूप हैं, जो कि चीफ जनरल मैनेजर हैं NABARD के असम रीजनल ऑफिस के, उन्होंने यहाँ पर स्टेटमेंट दिया है कि an amount of 26.30 crore were extended as grant for various development intervention like setting up of farmer producer organisation, tribal development programme, micro credit innovation project etcetera. तो ये कहीं ना कहीं काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि NABARD हमेशा, क्योंकि आप भी जानते हो कि NABARD का जो उद्देश्य रहता है वो काफ़ी जानने वाला है और आपको पता भी होना चाहिए। NABARD के बारे में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। तो NABARD का जो उद्देश्य है वो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए। तो इनका उद्देश्य है agriculture development, rural development, credit planning, refinancing, ये सारे उसके काम है। और जो इनिशियल कॉर्पस था NABARD बैंक का वो 100 करोड़ था, ये भी आपको पता होना चाहिए। NABARD के जो चेयरमैन है वो भी पता होना चाहिए, mister Govinda Raju Chintala is the present chairman of NABARD। और इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसका फॉर्मेशन हुआ था ट्वेल्थ ऑफ जुलाई 1982। ये सारे क्वेश्चन जो कि जनरल क्वेश्चन है आपको पता होना चाहिए। अब जल्दी से आपको कमेंट करना है किस एक्ट के तहत NABARD बैंक की स्थापना की गई थी, उस एक्ट का नाम आपको जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख के भेजना है। आगे बात करेंगे तो ये आज का लास्ट Current Affairs है। इसके बाद बात करेंगे पिछले वीडियो में पूछे गए क्वेश्चन के आंसर के बारे में और then बात करेंगे आज के स्पेशल क्वेश्चन की, जिसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख के भेजना है। तो यहाँ पर बात करेंगे international day of plant health observe on twelfth May 2022। तो 12 मई 2022 को international day of plant health observe किया गया। The United Nation designated 12 May the International Day of Plant Health IDPH to raise global awareness on how protecting plant health can help end hunger, reduce poverty, protect biodiversity and the environment and boost economic development. तो इन सारे अवेयरनेस फैलाने के लिए, इन सारे पॉइंट्स पर काम करने के लिए, लोगों तक अवेयरनेस फैलाने के लिए ही ये जो 12 मई को international day of plant health celebrate किया गया है। और आपको पता होगा the United Nations declare 2020 as the international year of plant health IYPH, क्योंकि आपको पता है कि यूएन जो है वो हमेशा हर साल को किसी एक स्पेसिफिक चीज़ के लिए डिक्लेयर करता है। तो 2020 में प्लांट हेल्थ के लिए ये जो ईयर है इंटरनेशनल ईयर वो डिक्लेयर किया गया था by UN, United Nations. The year was extended until 1 July 2021 due to postponement of some key initiative caused by the COVID-19 pandemic. तो इस ईयर को एक्सटेंड कर दिया गया था 1 जुलाई 2021 तक के लिए, क्योंकि कोविड पेंडेमिक आ गया था, आपको भी पता है, तो काम नहीं हो पाया था। आगे बात करेंगे तो this is a once in a lifetime opportunity to raise global awareness on how protecting plant health can help end hunger, reduce poverty, protect the environment and boost economic development. तो कहने की बात है, अगर प्लांट ग्रो करेगा तो भूख ख़त्म होगी लोगों की, पॉवर्टी ख़त्म होगी, कम होगी, एनवायरनमेंट को प्रोटेक्शन मिलेगा, इरोजन कम होगा, ओजोन लेयर डेप्लीशन नहीं होगा और गर्मी भी ज़्यादा नहीं होगी, टेम्परेचर कम रहेगा। तो इन सारी चीज़ों को कहीं ना कहीं फुलफिल कर सकता है आपका प्लांट लगाना। तो ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट लगाएं और जो भी रूल्स आते हैं एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा उनको फॉलो करें। अब बात करेंगे आज के स्पेशल क्वेश्चन की, लेकिन उससे पहले बात करेंगे पिछले वीडियो में पूछे गए क्वेश्चन के आंसर के बारे में। क्वेश्चन था, which state has announced incentive for farmers opting for direct seeding of rice। तो यहाँ पर बात हो रही है कौन सा ऐसा स्टेट जिसने डायरेक्ट सीडिंग ऑफ राइस के लिए अपने फार्मर्स को इंसेंटिव देने की घोषणा की है। तो हमने आपको आज इस सेशन में बता ही दिया है डिटेल में, पंजाब ऐसा स्टेट है जिसने अपने किसानों के लिए इंसेंटिव प्रोवाइड करेगी डीएसआर के लिए पंद्रह सौ रुपये प्रति एकड़। अब बात करेंगे आज के स्पेशल क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन है, India's first green field grain based ethanol plant has been inaugurated in which state और यूनियन टेरिटरी। तो ऐसा भारत का पहला कौन सा स्टेट या यूनियन टेरिटरी है जहां पर पहला first green field grain based ethanol plant setup किया गया है। ऑप्शन है गुजरात, उड़ीसा, बिहार, तेलंगाना। इसका सही आंसर आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख के भेजिए, हम आपके वैल्यूएबल कमेंट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो ये था आज का इंपॉर्टेंट सेशन। उम्मीद करते हैं सेशन पसंद आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा तो वीडियो को अभी लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड के साथ शेयर करो। आज की वीडियो का टारगेट है केवल 300 लाइक्स का, तो वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। मिलते हैं थर्ड वीक ऑफ मई के important agriculture current affairs session के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।